आध मैं फिर आपके सामने statistics का एक और lesson लेके प्रस्तुत हूं नव भारती सिक्शा परिवार में आप सभी का स्वागत है हमने statistics के दो देख लिया है है पहले प्रहं पार्ट के अंदर statistics का क्या use होता है, सांकिकी के प्रयोक होता है उने विजलिटें करते हैं तो हम तीन केंद्रे प्रवरत्य के मापकों को निकालते हैं निकाल सकते हैं माध्य, माध्यका और बहुलक, तीनों को इस सीखना हमें क्यों जरूरी है, एक से काम क्यों नहीं चलता, एक को सीख लेंगे तो काम क्यों नहीं होगा, इसको भी हमने समझने का प्रियास किया था, कि माध्य, माध्यका और बहुलक में क्या अंतर है, आज फिर में बोड के उपर है एक छोटा सा सेक्षंटेस्ञ विद्यार्थियों का 6 6 जिस में , अंकनोर मेंडिका निकालना है है मीडियन निकालना है क्या कर सकते हैं , , क्यों से मेरे कां इसमें यहां जाने वीक बिलकुल बीच की सेनख्या को knife करें. इसमें कैसे हो और सब्सक्राइब करना होगा करना हे थैंन सबसे बड़ा अफ़र एसेंडिंग और में बढ़ते वे करम में लगाएंगे सबसे चोटे अंक्य कुंसा है तो पहले दो लिखेंगे तो उससे पड़ा चार चार पेर छे हैं पिर साथ है फिर आठके दो हैं और सबसे लाज में नो है अब इसमें बिल्कुल पीच के संख्या नहीं है, पता लगता है, शुरू से तीन छूड़ देते हैं, लास से तीन छोड़ देते हैं, वीजव ले संख्या है हमारी 7, तो मादीका क्या होगी हमारी इस अपड़ो के अंदर के अंदर साथ, बिलकुल ठीक, यहां तीन इधर से और तीन बाधमें से निकालने के बाद मध्य में एक बचा था और वो माद्धी आती। कभी-कभी ऐसा होता है कि बिल्कुल बीच में कोई संख्या होती ही नहीं है या दो संख्या ही होती है जिसे नीचे क्या आख रहे हैं इन में तो इसमें बीच कांगे ढूंडते हैं तो पहला काम तो वही करना पड़ेगा हमें पहला क्या करना है इनको व्यवस्तित उसे जमान पेहला पहला है और यू इन को बचे है अब दोनों कम निक या निकाल लेका किस परकार से निकाली भी गई कोरे उन डौस्त इसे यूसा पनगा भाग गए तो आएका आपका 5 पॉइंट, यह आपका 5 पॉइंट. यह मादियका है. तो इस प्रकार से मादियका निकालते हैं. आप लोग समझ गया होंगे. यदी आंकड़े इतने छोटे नहीं होते, हमें जो आंकड़े सरिफ स्क्राइब करें कि एक स्क्राइब रखेंगे इसमें 65 बच्चे अ पिछ last है एसे जिक्जे किंगे तो पहला खाम क्या करते हैं माध्य का निकालने के लिए आपने सही का उन्हें हम एसेंडिंग उडर में में जम आते हैं तो जम आए हैं और फिर ü tuto इन्हें गिनना पढ़ेगा फिर नप्रोना पढ़े गा है, भ्रThis day तेबिल बनाके दी हुई है वो इसी बना लेंगे एक दो बार है δो लो है तीन दो भार है चार एक दो इस प्रकार से यह बाराम बारता साढ़नी है यह x है अंग है और यह बाराम बारता है तो इसके माद देखा ग्यांक की जिए हो आपको परीक्षा के अंदर इस प्रकार से आकड़े साइड आप बाक्प्रस नहीं हो डाना प्रसिपल प्रस्ले नहीं हो जिए की वांस के घुल कैया अटेखा जा करेगा इसकी मात देखा जिजिए हो बिच बटे दो इतनी आई दो तीया चहह दो सथे चोहदा और एक पंदरा एक और दस सारे सहतिस सारे सहतिस दसे निक हटा दीजिए सेटिस उदर सहता दीजिए चोहत्र हटक यह बीच वाला अंक पिच अद तर अच्छांग देगे इन आकड़ों में 38 समांगे कैसे दूनेंगे देखिए एक एक से छोटे संक्या एकुल कितनी है दो नहीं है दो या दो से छोटे संक्या है दो तो हैं ही एक भी तो है वो भी दो है चार है तीन या तीन से छोटे संक्या एकुल कितनी है दो नहीं है दो और तो चार और दो च्छे है चार यह 4 से छोटे सनख्या अक्फुल कितनी है 16 very good पांच यह फांच से छोटे छोटे सनख्या अक्फुल कितनी है 15 तो यहां तक के 16 होई तो 35 गत्य संक्या होई ऐसे करके इस से हम इस जो हम कांके ढुंद रहे हैं एक से छोटी, दो से छोटी, तीन से छोटी, चार से छोटी इन्हें बहुते हैं Cumulative Frequency संचाई बारंबार्ता संचाई बारंबार्ता संचाई बारंबार्ता टेबर बनाने चाहिए हमें वो कैसे बनाएंगे एक या एक से छोटी से जोडने यह कितनी है दो सांधे दो यह लिए अरोव यह चार कि कि वहीं चार और इता है जोड दो था थो थे में करना किए इसमें दों colgo यहां एक बात का ध्यान देना चाहिए विद्यारतियों यह जो पिछत्तर आये लास्ट में यह पिछत्तर और यह पिछत्तर यह समान होने चाहिए कि अब क्या करना है संचे बाराम बारता में आपको 37.5 से जस्ट बिगर ठीक बड़ी क्यूमिलिटिव फेक्वेंसी धूंडनी है 37.5 से यह यापका है माद्यका वाली पंग्ति अब इसमें इसके सीद में जो भी एक्स है छे यह आपके माद्यका हो जाएगी तो माद्यका क्या होगी आपके इसमें भी करते हम तो भी छे ही आती यदि हम 34 इधर 75 है नहीं यह तो 37 एक तरफ 37 एक तरफ निकालते 74 तो बीच वाला 75 वा जो अंक था वो आपका 35 वा जो अंक था वो 6 था ठीक है चली आप हमने देखा कि जब बहुत सारे बिद्यार्थियों के बहुत सरे लोगों के आंकडे में पर एक रहो तो हम कैसे करते हैं लेकिन यह दि यह अंक का टेस्ट नहीं होता यह होता पचास अंक का टेस्ट तो यह इसकेटर्ड होते आंकडे विखरेवे होते और यहां एक दो तींचार पांट शे साथ आख नो देख जाए पॉसिबल नहीं है तो थोड़ा सा कॉंप्लेकेटेड हो गया तो इसके रिए वर्गंतरल बनाते हैं हमने अपको पहले लेसन में बताया था वर्गंतरल हम क्लास इंटर्वेल करके ऐसे करके टेवल बनाते हैं तो वर्गंतरल की बारंबारता स्रेणी उससे हम क दस अंक तक राप्तर करने वाले चार हैं दस से बीस तक आठ हैं ऐसे करके बनाई हुए यह आपके सामने एक टेबिल है परिक्षा के अंदर यह इस प्रकार से आखड़े आए और यह बोला जाए कि वर्गंतरल वाली बारंबारता स्रेणी बनाकर इसकी माद्दिका हमें पहला काम करना है क्यूमिलीट्रि फ्रिक्वेंसी वाले टेबिल बनानी है संसे यह बारंबारता टबीत पता लगेगा कि कहां पर है तो चार चार में 8 जोडा 12 12 में 11 जोडा 23 23 में 17 जोडा 40 40 में 10 जोडे तो 50 50 कि यह 50 यह पी 50 दोनों सेम है और आने चाहिए इसके पश बिल्कुल, N आपकों 2 निकालेंगे, N कितना? N है आपका 50, 50 बटे 2, तो कितना हो गया? 25, तो 25 आ गया, 25 से ठीक बड़ी संजे बारंबार का, ये 40 है, तो आपका ये हो गया, माध्य का वर्ग, ये कहलाता है माध्य का वर्ग, माध्य का वर्ग, ठीक है, अब एक सूत्र है, जिसके माध्य का वर्ग तो प्राप्ट हो गया, लेकिन 30 और 140 के बीच में जितने भी अंकाये थे, उन में से कोई एक माध्य का है, कौन सी है, कितनी आनी चाहिए, उसको फिर हम निकालते हैं, उसको फिर आवरेज निकालते हैं और उसका analysis करता है, उसके लिए एक formula दे रखा है, माद्दे का निकालने का, वो formula है, आपके माद्दे का, equals to L plus N upon 2 minus CFP upon F into H, या L क्या है, N upon 2 तो पता है, हमें N upon 2 तो 25 है, CFP क्या है, F क्या है, H क्या है, देखते है, L, L, निमने सीमा, किसके निमने सीमा, माद्दे का वर्ग की, यह 30, यह L है, ठिक है, N upon 2 पता है, में, N तो यह है, और N upon 2 पता है, CFP, CFP, संचे बारंबारता है, बिल्कुल, previous वाले वर्ग की, माद्दे का वर्ग से पहले वाले वर्ग की, यह, this is CFP, previous वाले वर्ग की, ठिक है, फिर F, F क्या, यह तो है, संचे बारंबारता, पहले वाले वर्ग की, पहले वर्ग की, F, माद्दे का वर्ग की बारंबारता यह रही, यह F, तो माद्दे का जो वर्ग है, उसकी बारंबारता, ठिक है, और H, एच कई जगे पर एच को आई से भी दिनोड करते हैं इंटरेवल अंतराल किसका अंतराल वर्ग अंतराल यह यह अंतराल कितना है हमारा 10 अब देखतें सब चीज़े देखते हैं लोवर लिमिट यह 30 प्लस एच अपॉन 2 कितना 25 माइनस CFP कितना 23 अपॉन एच कितना 17 एच इंटरेवल कितने का है 10 का इसको ओर करेंगे 30 प्लस 25 में से 23 गेट हो 2 दो बटे 17 गुणा 10 तो हो गया आपका 30 प्लस 10 दोनी 20 20 बटे 17 तो यह हो गया 30 17 का भाग देंगे 20 में सत्रा एकम सत्रा तीन बचे 3 की आगे 0 लगाया यह पॉन्ट लगाने के बाद में 30 होगे 17 दोनी 24 ज्यादा हो जाते हैं सत्रा एकम सत्रा फिर बचे तेरा तेरा में फिर 0 लगाया तो हो गया 130 सत्रा का पाड़ा को लेंगे चलिए यह आपका आंसर हो गया 30 1 तीज़ पॉइंट यह आपका उच्तर आ गया यह आपकी मांध्यका आ गई ठीक है तो आपने देखा कि हमने किस प्रकार से माद्य का निकाला हमने ऐसे प्रसंद की माद्य का निकाली जिसमें हमारे पास कुछी कम अंक हैं उन्हें एक लाइन में सीधा खड़ा किया और इस प्रकार से निकाल ले तो अगली बार हम आपके सामने बहुलक लेके करूंगा आपको और कुछ प्रस्ण हल करने का प्रयास कीजिए कुछ कर पाते हैं तो अच्छी बात है नहीं कर पाते हैं तो मुझे जरूर बताईएगा और एक प्रस्ण आपको आपके वाटसेप ग्रूप के उपर मिलने वाला है उसे भी हल करके मेरे नंबर पर भेजिएग दन्यवाद